Hi everyone, welcome back to my channel. My name is Anil और Vue JS की इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि एक इनपुट फील्ड की वैल्यू को किस तरीके से गेट कर सकते हैं। एक्चुअली एक नहीं, मैं आपको दो इनपुट फील्ड की वैल्यू गेट करके बताऊंगा। सो, सबसे पहले दो इनपुट फील्ड्स ही बनाएंगे, बाद में एक फंक्शन बनाएंगे जिसकी कॉल के ऊपर हमारी वैल्यू को प्रिंट करेंगे हम या फिर कंसोल करवाएंगे। और डाटा प्रॉपर्टीज भी डिफाइन करनी पड़ेगी। दो प्रॉपर्टी डिफाइन कर लेंगे, एक ईमेल एक पासवर्ड, और दोनों फील्ड से अटैच कर देंगे। बाद में हमारी वैल्यू हमें मिल जाएगी इस फंक्शन के थ्रू। और उसके लिए टू वे बाइंडिंग अप्लाई करनी पड़ेगी। वैसे मैंने एक स्पेसिफिक वीडियो बनाई थी लास्ट वाली वीडियो कि टू वे बाइंडिंग किस तरीके से अप्लाई कर सकते हैं, क्या होती है, वो देखना चाहते हो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वो अप्लाई करनी पड़ेगी। और एक इंटरव्यू क्वेश्चन, इस वीडियो के अंदर जो इंटरव्यू क्वेश्चन रहेगा ना, मैं उसका आंसर आपको बताऊंगा कि हाँ ये चीज़ पॉसिबल है या नहीं है। इंप्लीमेंटेशन उसका नेक्स्ट वाली वीडियो के अंदर आपको मिल जाएगा, बिकॉज उसके लिए मैं एक स्पेसिफिक वीडियो बनाऊंगा आपको और दिखाऊंगा। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता देता हूँ, अगर आप लोग डोमेन या फिर होस्टिंग परचेज करने का प्लान कर रहे हो तो परचेज करो विद डोमेन रेसर। इनके प्लान्स काफ़ी अच्छे हैं, यहाँ पे देख सकते हो इनके plans just fifty nine rupees per month से स्टार्ट होते हैं। और ये आपको देते हैं लाइट स्पीड, काफ़ी अच्छी होती है। लाइट स्पीड हम किसको बोलते हैं, जो चीज़ काफ़ी फास्ट हो उसको। Plus S S D disk, S S D disk देखो जब भी हम लैपटॉप वगैरह परचेज करते हैं तो भी हम यही प्लान करते हैं कि एस एस डी डिस्क के साथ लें, थोड़ा महंगा होता है, दैट्स ओके, बट उनकी स्पीड अच्छी होती है। इनका प्लान महंगा भी नहीं है, सस्ता है, और एस एस डी डिस्क आपको मिल जाती है, जिससे आपकी वेबसाइट की स्पीड काफ़ी अच्छी हो जाएगी। So go for it. All right, हम हमारी वीडियो के ऊपर वापस आते हैं। यहाँ पे आपको आउटपुट दिख जाएगा और यहाँ पे हम हमारा करते हैं code. So home dot Vue J component हमने बनाया हुआ है, उसके अंदर मैं दो इनपुट फील्ड्स बनाता हूँ सबसे पहले, राइट। सो यहाँ पे लिखता हूँ इनपुट टाइप में, यहाँ पे लिखता हूँ लेट से टेक्स्ट, टेक्स्ट ही रखेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और यहाँ पे मैं इसको बंद कर देता हूँ। सेम इसी तरीके से एक और फील्ड बनाऊंगा। यहाँ पे आप देख सकते हो अब हमारे पास दो फील्ड हो गई हैं, राइट। अच्छा, जब भी हमने दो फील्ड बनाई तो एक ही लाइन में आ गई, थोड़ा सा इनमें स्पेस रह जाए, थोड़ा स्पेस मिल जाए, उसके लिए मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे कुछ बी आर टैग लगा देता हूँ, राइट। वैसे तो हम स्टाइल से चेंज करते हैं, बट ठीक है, हम स्टाइल पे ज़्यादा फोकस नहीं कर रहे, फटाफट से स्पेस देने की कोशिश करेंगे, इसीलिए मैं यहाँ पे डायरेक्टली बी आर टैग्स लगा देता हूँ, राइट। और एक बटन भी बनाऊंगा इस तरीके से, बटन को क्लोज कर देता हूँ और बटन का नाम लिख देता हूँ गेट वैल्यूज, राइट। और यहाँ पे एक फंक्शन कॉल करूंगा ऑन क्लिक के ऊपर, बट उससे पहले मैं इसका टाइप बता देता हूँ। टाइप है इसका बटन, राइट। सो देखते हैं हमें आउटपुट में क्या मिला है। यहाँ पे आप देख सकते हो दो फील्ड और ये वैल्यू, राइट। वैल्यूज ठीक है, वैल्यूज करेंगे बिकॉज दो फील्ड की वैल्यू ऐड करनी है। हम प्लेस होल्डर वगैरह भी लगाना चाहो तो लगा सकते हो। प्लेस होल्डर लिख देता हूँ एंटर ईमेल, राइट। और सेम तरीके से मैं एक प्लेस होल्डर जो नीचे वाली वैल्यू है बॉक्स है उसके साथ भी लगा देता हूँ। अब लिख देता हूँ एंटर पासवर्ड, ठीक है। टाइप इसका पासवर्ड भी रख सकते हो अगर आपको ये पासवर्ड हाइड करना है तो, राइट। तो उसके बाद आपको यहाँ पे डॉट डॉट दिखने लग जाएंगे, जो नाम है ना ये नहीं दिखेंगे आपको। यहाँ पे आप कर सकते हो पासवर्ड, ग्रेट, हमारा एक छोटा सा फॉर्म बन गया, सब ठीक चल रहा है। अब मैं क्या करता हूँ, दो प्रॉपर्टीज डिफाइन करता हूँ जो जिनसे मैं इनकी value Get करता हूँ। अच्छा, एक फंक्शन बना लेते हैं सबसे पहले ना, जिस फंक्शन के अंदर इसकी value को प्रिंट करवाएंगे। तो यहाँ पे लिखता हूँ ऑन, अच्छा सबसे पहले हम वी लगाते हैं, वी और वी के बाद में हम लोग लगाते हैं हाइफन ऑन कोलन क्लिक, और उसके बाद हम क्या करते हैं, हमारे फंक्शन का नाम जो हमें फंक्शन कॉल करना होता है गेट डेटा, इस तरीके से फंक्शन बनाऊंगा मैं, राइट। अच्छा, ये फंक्शन भी हम डिफाइन कर लेते हैं। यहाँ पे लिखता हूँ मैं मेथड्स, और मेथड्स बेसिकली एक प्रॉपर्टी होती है, इसके अंदर हम इस तरीके से मेथड्स ले सकते हैं। इसमें डिफाइन करूंगा मैं गेट डाटा मेथड हमारा, और यहाँ पे अभी के लिए कंसोल करता हूँ dot one function called, right. So ये देखते हैं कि ये फंक्शन कॉल हो रहा है या नहीं हो रहा है। सो यहाँ पे आते हैं, मैं इस पर क्लिक करता हूँ, जैसे क्लिक करता हूँ फंक्शन कॉल हो गया, ग्रेट। अब इनसे value Get करनी है। अगर अभी के लिए मैं इनमें कुछ टाइप करता हूँ इस तरीके से, मैंने कुछ भी टाइप करा तो मेरे पास कोई भी ये value Get नहीं हो रही, और मुझे पता भी नहीं इनको किस वेरिएबल में, किस प्रॉपर्टी में कैसे सेव करवाना है, राइट। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा हमें, सबसे पहले एक डाटा Property डिफाइन करनी पड़ेगी। डाटा फंक्शन होता है, इसके अंदर हमारी प्रॉपर्टीज बेसिकली डिफाइन होती है। यहाँ पे मैं करता हूँ रिटर्न, और रिटर्न के अंदर हम दो प्रॉपर्टी डिफाइन कर देते हैं, ईमेल बाय डिफॉल्ट चाहो तो इसको नल रख सकते हो, फॉल्स कर सकते हो, जो भी आपको ठीक लगे, और यहाँ पे कर सकते हो पासवर्ड, राइट। और पासवर्ड के अंदर मैं यहाँ पे ले लेता हूँ लेट से, इसको भी नल ही ले लेते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, इस तरीके से। और अब मैं इन प्रॉपर्टीज को बाइंड करता हूँ, that means two way binding के लिए, ठीक है। सो उसके लिए मैं यहाँ पे क्या लिखूंगा, वी मॉडल और मेरी प्रॉपर्टी का नाम, यहाँ पे लिख देता हूँ ईमेल, और सेम तरीके से इसके बाद मैं बाइंड कर दूंगा मेरी password property, v bind sorry v model, और यहाँ पे लिख देता हूँ पासवर्ड, ऑलराइट। और यहाँ पे मैं इनको कॉल करवाता हूँ डायरेक्टली वैल्यूज, और यहाँ पे लिख देता हूँ मैं दिस डॉट ईमेल, और ये कोमा के बाद आती है बेसिकली, ठीक है। और देन कोमा लगाऊंगा और यहाँ पे लिखूंगा this dot password. So let's see कि क्या सब कुछ ठीक चल रहा है। सबसे पहला यूजली मैं भूल जाता हूँ ऐसा कि मुझे यहाँ पे कोमा भी लगाना होता है, राइट। ओके, सो कोमा लगा दिया है। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे कुछ एंटर करता हूँ, लेट से Anil at the rate test dot com, और मैं यहाँ पे पासवर्ड एंटर करता हूँ वन टू थ्री, सिंपल सा पासवर्ड। और अब देखो यहाँ पे हमें ईमेल भी मिल गया और यहाँ पे पासवर्ड भी मिल गया, राइट। सो इस तरीके से हम एक इनपुट फील्ड से value Get कर सकते हैं और जितनी मर्जी फील्ड्स हो सबके साथ में Get कर सकते हैं। अब यहाँ पे एक इंटरव्यू Question बनता है, वापस आता हूँ मैं यहाँ पे, ठीक है। इनपुट फील्ड की हम value Get कर सकते हैं, बट चेक बॉक्सेस हो गए, रेडियो बॉक्सेस हो गए, इनकी वैल्यूज को किस तरीके से गेट करेंगे? क्या उनके साथ भी हम प्रॉपर्टीज को बाइंड कर सकते हैं टू वे बाइंडिंग के साथ में इस तरीके से? आंसर है बिल्कुल हाँ, कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और इसका आंसर किस तरीके से कर सकते हैं, क्या कॉम्प्लिकेटेड है या नहीं है? चेक बॉक्सेस तो बहुत सारे होते हैं। चेक बॉक्सेस मान लो मैंने हॉबीज का चेक बॉक्स बना दिया, सिंगिंग, रीडिंग, ट्रैवलिंग, काफी सारे यहाँ पे कुछ चेक बॉक्सेस हैं। तो एक वी बाइंड के साथ में इतने सारे प्रॉपर्टीज किस तरीके से बाइंड होंगी मॉडल के साथ में, ठीक है। सो, इन सारे क्वेश्चन का आंसर मिलेगा आपको नेक्स्ट वाली वीडियो के अंदर, बिकॉज उसके लिए एक सेपरेट वीडियो अच्छा रहेगी, अदरवाइज ये वीडियो काफी लेंथी हो जाएगी। चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल बिल्कुल ही मत भूलना। Bye bye, take care.